Hello friends, welcome back to my channel. आज एक और वीडियो आपके साथ में शेयर करने के लिए आई हूँ। जो लोग फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो को देख रहे हैं, मैं आपको बता देना चाहती हूँ, छोटे छोटे स्टोरीज, paragraph, Essay मैं आपके साथ में शेयर करती रहती हूँ, जिनसे हम बहुत सारे new words सीखते हैं और अपनी वोकेबलरी को इम्प्रूव करते हैं। साथ ही जो भी ग्रामर दी जाती है, मैं कोशिश करती हूँ कि आपको ईजी वे में एक्सप्लेन कर सकूँ, और ये भी कोशिश करती हूँ कि जो भी टॉपिक मैं आपके साथ में शेयर करूँ उससे कुछ ना कुछ नॉलेज हमें ज़रूर मिले। सो यस, देखिए आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Spring season के ऊपर। Spring season मीन्स वसंत ऋतु। Spring मीन्स वसंत ऋतु, हिंदी में हम इसको वसंत ऋतु बोलते हैं। स्टार्ट करते हैं हमारे टॉपिक को। Spring refers to the season of the year between winter and summer. Spring यानी कि वसंत को रेफर यानी कि संदर्भित किया जाता है टू द सीजन एक मौसम के रूप में, ऑफ द ईयर साल के, बिटवीन मीन्स बीच, winter and summer, winter यानी कि सर्दियों और गर्मियों के बीच के मौसम के रूप में, ठीक है, मौसम के रूप में वसंत ऋतु को या वसंत का जो मौसम है उसको संदर्भित किया जाता है। इस तरीके से आप इसको समझ सकते हैं। संदर्भित मतलब अगर मैं आपको इसको इजी करके बताने की कोशिश करूँ तो संदर्भित मतलब किसी चीज से जोड़ना, कि वसंत ऋतु को जो है किसके साथ में जोड़ा जाता है कि जब विंटर्स और समर्स जो आएँगी उनके बीच में वसंत ऋतु आएगी। इस तरीके से हम इसको जोड़ के देख सकते हैं। Its beginning mark the end of the winter season. Its beginning ये शुरुआती प्रतीक होता है, ठीक है। इट्स बिगिनिंग मार्क यानी कि मार्क मीन्स प्रतीक, ये शुरुआती प्रतीक होता है the end of winter season. The end of यानी कि अंत, ऑफ मीन्स का winter season, ये सर्दियों के मौसम के अंत का प्रतीक होता है, ठीक है। इस तरीके से आप इसे बोल सकते हैं, ये सर्दियों के मौसम का शुरुआती प्रतीक होता है। ऑल्सो भी the end of spring signals the start of the summer season. Also यानी कि साथ ही द एंड ऑफ spring यानी कि जो spring होता है, वसंत का जो अंत होता है, सिग्नल्स वो संकेत देता है the start of the summer season. Start मतलब शुरू होने का, the summer season of the summer season यानी कि जो सर्दियों का जो गर्मियों का जो मौसम है उसके शुरू होने का वो सिग्नल देता है। फर्दर मोर इसके अलावा व्हेन इट इज spring, जब spring होती है इन द नॉर्थन हेमिस्फेयर, उत्तरी गोलार्ध में जब spring होती है, spring मीन्स वसंत, जब उत्तरी गोलार्ध में, नॉर्थन हेमिस्फेयर मीन्स उत्तरी गोलार्ध, ठीक है, उसमें जब spring होती है, वसंत होती है, it is autumn in the southern and vice versa. It is autumn यानी कि यहाँ शरद ऋतु होती है इन द साउथर्न यानी कि दक्षिण जो एरिया होता है, साउथ एरिया जो होता है, दक्षिण वाला जो एरिया होता है, वहां पर शरद ऋतु होती है। And vice versa, and vice versa मतलब विपरीत होना, उल्टा हो जाना, कि अगर अभी यहाँ पर सर्दी है तो वहां पर वसंत होगी और वहां पर जब सर्दी हो जाएगी तो यहाँ पर वसंत होगी, यानी कि ये वाइसे वर्सा हो रहा है। वाइसे वर्सा मतलब कोई भी चीज विपरीत हो जाना, ठीक है, उलट पलट हो जाना।
आप इजीली समझ रहे होंगे वाइसे वर्सा को आप बहुत ज़्यादा यूज कर सकते हैं सेंटेंस बनाने के लिए भी। ऑल्सो साथ ही during spring season days and nights are probably twelve hours. During यानी कि दौरान, spring season वसंत के मौसम के दौरान, डेज दिन एंड नाइट्स जो दिन और रात होते हैं, आर प्रोबेबली वो शायद ट्वेल्व आवर्स बारह घंटे के होते हैं। जैसे कि विंटर्स में आप देखते हैं ना कि विंटर्स में दिन बहुत छोटे होते हैं, रातें बहुत लंबी होती हैं। समर्स में दिन बहुत लंबे होते हैं, रातें छोटी होती हैं। बट वसंत जो होता है, spring का जो मौसम होता है, वहां पर ये इक्वली होती है, ऑलमोस्ट इक्वली होती है। Spring is certainly a time of happiness and joy. Spring जो वसंत का मौसम है, और सर्टेनली यानी कि वो निश्चित रूप से समय है खुशी और जॉय का, यानी कि खुशी और आनंद का। हैप्पीनेस मीन्स खुशी एंड जॉय मीन्स आनंद का। मोस्ट नोटवर्दी, मोस्ट मतलब सबसे ज़्यादा, नोटवर्दी मतलब ध्यान देने वाली बात है, ठीक है। मोस्ट नोटवर्दी ये ध्यान देने वाली बात है, या आप ध्यान देने योग्य ये चीज़ आप ऐसे बोल सकते हैं। इन मेनी कल्चर्स, बहुत सारे संस्कृतियों में spring सेलिब्रेशन, spring यानी कि वसंत जो है उसका उत्सव मनाया जाता है। Occur with rites and festivals, occur यानी कि होना, ये किसी चीज का बनना, ठीक है। अकर मीन्स होना या बनना, विथ राइट्स संस्कारों और फेस्टिवल से उसका जो है spring सेलिब्रेशन को, spring का जो उत्सव है उसको मनाया जाता है। इस तरीके से भी आप बोल सकते हैं। The axis of the earth, axis यानी कि धुरी ऑफ द अर्थ, पृथ्वी की जो धुरी होती है, इंक्रीज वो बढ़ती है, ठीक है। इंक्रीज मीन्स बढ़ना, बहुत सारी वीडियोस में मैं आपको बता चुकी हूँ। यहाँ पे इंक्रीजेस यानी कि वो बढ़ती है, ठीक है। इंक्रीजेस यानी कि वो बढ़ती है। इट्स टिल्ट, टिल्ट मीन्स क्या होता है, इसका झुकाव। टिल्ट मीन्स झुकाव, किसी भी चीज की तरफ झुकना। Relative to the sun, relative means क्या हो गया, आ, उस चीज से उसके सापेक्ष में, यानी कि उस चीज की तरफ, उसके आ, ऐसे भी बोल सकते हैं कि हम उसकी ओर बढ़ना, किसकी ओर बढ़ना, टू द सन, सन की तरफ जो है पृथ्वी का, पृथ्वी की जो धुरी है उसका झुकाव पृथ्वी की सन की तरफ बढ़ जाता है। In early spring, in early spring यानी कि शुरुआती वसंत का जो मौसम होता है उसमें। ऑल्सो साथ ही the length of the day light, length means लंबाई, ऑफ द डे लाइट दिन की जो लंबाई होती है, डे लाइट मीन्स दिन की जो रोशनी होती है उसकी जो लंबाई होती है, increases for the relevant hemisphere. Increases means बढ़ती है, for the relevant hemisphere, for the relevant hemisphere means होता है संबंधित गोलार्ध की तरफ बढ़ती है। जो लेंथ जो होती है उसकी जो लंबाई होती है, दिन की जो रोशनी होती है उसकी जो लंबाई होती है वो किधर की तरफ बढ़ती है, वो संबंधित गोलार्ध जो होता है, रेलिवेंट जो गोलार्ध होता है उसकी तरफ बढ़ती है। फर्दर मोर, इसके अलावा या इसके सिवाय, द हेमिस्फेयर जो गोलार्ध है, गेट्स वार्म, गेट्स यानी कि हो जाना, बन जाना, गेट को बहुत ज़्यादा मीनिंग्स में हम यूज कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा मीनिंग्स के अंदर, ठीक है। सो द हेमिस्फेयर, गोलार्ध जो है गेट्स बन जाता है या हो जाता है, वार्म मीन्स गर्म हो जाता है, विच रिजल्ट जिसका नतीजा होता है या जिसके परिणाम स्वरूप, विच मीन्स जिसके आएगा यहाँ पे, ठीक है। मैं बहुत सारी वीडियोज में आपको ये चीज़ क्लियर कर चुकी हूँ, ठीक है। तो रिजल्ट जिसका परिणाम होता है in new plants to spring forth, in new plants नए प्लांट्स में spring फोर्थ यानी कि उनके नए प्लांट्स के उगने का ये नतीजा होता है। हैंस इसीलिए the season is called spring, इसीलिए हैंस मीन्स इसीलिए द सीजन इस मौसम को इज कॉल्ड बुलाया जाता है या बोला जाता है spring यानी कि वसंत बोला जाता है। Another important occurrence is the melting of the snow. Another means दूसरा, इंपॉर्टेंट मीन्स महत्वपूर्ण, ऑक्यूरेंस मीन्स क्या होता है घटना, ठीक है, ऑक्यूरेंस मीन्स घटना। Is the melting of the snow, melting means पिघलना, of the snow, snow means, um, बर्फ का पिघलना, ठीक है। दूसरी जो घटना होती है, दूसरी जो महत्वपूर्ण घटना होती है वो होती है मेल्ट, स्नो का पिघलना, मेल्ट जो, अ, बर्फ जो होती है उसका पिघलना। Frost also get less, frost, frost यानी कि ठंड जो होती है, ऑल्सो मीन्स भी, गेट मीन्स होना या बनना, या बहुत सारी अच्छी चीजें मैं आपको बताई ना। लेस सेवर, लेस मीन्स कर, कम, सेवर मीन्स, uh, सेवेरियर, सॉरी सेवेरियर मीन्स क्या होता है, सेवेरियर मीन्स होता है कि किसी भी चीज का बहुत तीव्र गति में आप बोल सकते हैं कि किसी चीज का सेवेरियर मीन्स तीव्र भी बोल सकते हैं या बहुत तेजी से भी बोल सकते हैं, ठीक है। वो तेजी से जो है वो उस समय, अ, ठंड जो है वो कम हो जाती है, लेस हो जाती है, कम हो जाती है। एज spring एडवांसेस, एज जैसे कि spring एडवांसेस, spring मीन्स वसंत आगे बढ़ती है, ठीक है। आपको मैंने एडवांसेस का पहले लास्ट कुछ वीडियोस में मैं आपको बता चुकी हूँ इसके यूसेज भी और इसके सेंटेंस भी हम लोगों ने इसमें वीडियोस के अंदर देखे थे, आप समझ ही गए होंगे। एडवांसेस जैसे ही spring का जो मौसम है आगे बढ़ता है, many flowering plants bloom, many flowering plants यानी कि बहुत सारे प्लांट्स जिनमें फूल आते हैं, यानी कि फूलों वाले बहुत सारे प्लांट्स ब्लूम, उनके फूल खिलने लगते हैं, ठीक है। इन सम एरियाज, कुछ क्षेत्रों में, इन सम एरियाज यानी कि कुछ क्षेत्रों में, ऑफ नॉर्थन हेमिस्फेयर, उत्तरी, सॉरी, ऑफ नॉर्थन हेमिस्फेयर यानी कि उत्तरी जो गोलार्ध है वहां पे spring begins in February. Spring begins यानी कि spring की जो है शुरुआत होती है, वसंत की शुरुआत होती है इन फरवरी, इन फरवरी यानी कि फरवरी के महीने में। फर्दर मोर, इसके अलावा टेम्परेट, टेम्परेट और areas have a dry spring which brings flowering. Temperature यानी कि टेम्परेचर मीन्स होता है शीतोपर्ण, यानी कि जहां पर ठंड वाला जो एरिया होता है ना, ठंडा जो एरिया होता है वो ठंडे जो क्षेत्र होते हैं, टेम्परेटेड एरियाज यानी कि ठंडे जो क्षेत्र होते हैं, हैव अ ड्राई spring, वहां पर जो है सूखी spring आती है, विच ब्रिंग्स फ्लावरिंग, जो कि वहां पर फ्लावर्स लेकर के आती है, विच ब्रिंग्स, ब्रिंग्स मतलब लेकर के आना, flowering. Also in some articles, Arctic आर्कटिक मतलब होता है उप आर्टिक रीजन्स जो होते हैं वहाँ के जो क्षेत्र होते हैं। इन सब आर्टिकल्स आर्टिक सॉरी इन सब आर्टिकल्स क्षेत्रों में जो वहाँ के जो आर्टिकल क्षेत्र होते हैं, spring does not begin until May. Spring यानी कि वसंत का जो मौसम है, डज नॉट नहीं आता है, बिगिन यानी कि नहीं शुरू होता है, अनटिल जब तक मई नहीं आता। मई का महीना मतलब जनवरी फरवरी जो मई मंथ जो होता है वो जब तक नहीं आता है, कुछ एरियाज में spring का मौसम तब तक नहीं आता है जब तक सम आर्टिकल्स नहीं आ जाते हैं। अब आई होप ये जो टॉपिक है आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। थोड़ा सा देखिए इसमें हमने साइंस के बारे में समझने की कोशिश की है। मैं आपको वही चीज़ कहती हूँ कि सिर्फ किसी भी चीज़ को पढ़ना या लिखना ज़रूरी नहीं होता, उससे अगर हमें कुछ नॉलेज भी मिल जाती है तो हमारे लिए बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाता है। आई थिंक आपको इसमें कुछ नॉलेज तो ज़रूर मिली होगी, अगर मिली हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अब टाइम है हमारे थ्री वर्ड्स का जिनसे आपको सेंटेंस बनाने हैं, और आप जानते ही होंगे अगर आपने मेरी वीडियोज़ को पहले देखा है तो आप किसी भी फॉर्म में सेंटेंस बना सकते हैं। आप पास्ट, प्रेजेंट, फ्यूचर में कोई सा भी सेंटेंस बना सकते हैं इन थ्री वर्ड्स को यूज़ करके। So first word is signal. Signal means संकेत देना, ठीक है, कि उसने मुझे सिग्नल दिया, उसने मुझे संकेत दिया है कि वहाँ जाना है। इस तरीके से आप जो मैंने सेंटेंस बोला इसी को सिंपली आप इसको कन्वर्ट करके इंग्लिश में लिख सकते हैं। सेकंड है वाइसे वर्सा। वाइसे वर्सा मतलब विपरीत होना, एक दूसरे के उल्टा होना, ठीक है, इसका भी आप सेंटेंस बहुत ज़्यादा बना सकते हैं। और थर्ड जो है ये बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, नोटवर्दी, यानी कि ध्यान देने योग्य। नोटवर्दी मीन्स ध्यान देने योग्य, जिस पे बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। अब टाइम है हमारे थ्री डिक्टेशन वर्ड्स का, जिनको आपको कमेंट बॉक्स में ही लिखना है। और देखिए मैं एक चीज़ आपको बोलूँगी, thank you, thank you so much, क्योंकि आप लोग इतना प्यार देते हो, उससे इतने सारे लोग जुड़ते जा रहे हैं और बहुत सारे लोग जब कमेंट करते हैं ना कि उनको हेल्प हो रही है तो मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। सो फर्स्ट वर्ड है हमारा डिक्टेशन का हेमिस्फेयर, सेकेंड वर्ड है ऑक्यूरेंस, एंड थर्ड वर्ड है स्पेशली। फर्स्ट वर्ड है हेमिस्फेयर, सेकेंड वर्ड है ऑक्यूरेंसी।